गुड मॉनिंग संदीप साथ अरे गुड मॉनिंग हैपी कैसे हो नहीं सर बिल्कुल तब ठीक नहीं है क्योंकि मैं जब भी सुभा उठ रहा हूं आजकल बाड़ी में एनर्जी फिल नहीं होता दिन भर लिकनेस फिकनेस ता लगा रहता है ऐसा लगता है कि बस वह रहूं ले होती एफेक्टिव वह है अपने बॉड़ी को एनर्जेटिक करने का चलो मैं तुम्हें बताता हूं किस तरीके से ओल पुलिंग करते हैं और इसे डेली करो इसके लिए जह रहा हूं कि मैं एक्स्टर वर्जीन ऑलिवाइल यूज करता हूं इसे आपको इसके ढखकन में इस इस तरीके से इसे करते करते वॉक्टिंग भी कर सकते हैं आप अपने माउध के एक्सिसाइज कर सकते हैं आप याद रहे कि आपको हर कॉर्णर पे इसे ले जाना है जिससे आपका तीती इस को इसा पी इत gradient संनर और बेसीन और पुलिंग के बाद आप नॉर्मल ब्रश करेंगे और ब्रश करने के फाइदा क्या होगा कि आपके जो तीत में और अलग जग अलग जगा पर ओयल के पार्टिकल चिप के वे वो वाश आउट हो जाएंगे और आपको चिपचिपा सा महसूस नहीं होगा तरीके से ब्रश क करके आप अपनी ओयल पुलिंग को कम्प्लीट कर सकते हैं और हाँ हैपी अगर कुछ भी डाउट होता है आपको तो कमेंट सेक्शन में पूछो ना कमेंट सेक्शन आप ही के लिए है हेलो फ्रेंड्स ओयल पुलिंग इस ट्रेडिशनल फॉक रिमेडिंग और आयुरवेद तरपी इस ट्रेडिश फिए यह दॉक तरप्तिस्ट इंसेंट इंड याट थैंक य।